हेलो दोस्तों, सभी को तहे दिल से नमस्कार। ये जो गाय आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, ये गाय एक बहुत ही गंभीर बीमारी से ग्रसित हो चुकी है। और जब इस गाय का टेम्परेचर लिया गया तो टेम्परेचर 98.2 डिग्री फ़ारेनहाइट देखने को मिला था। और जब पशुपालक से इसका केस हिस्ट्री पूछा गया तो पशुपालक का कहना था कि हमारी गाय शुरू शुरू में अपने शरीर को कंट्रोल नहीं कर पाती थी, बार बार अपने आप गिर जाती थी और कुछ देर बाद अपने आप खड़ी भी हो जाती थी और किसी भी प्रकार का कोई आवाज होता था तो आवाज से अचानक से डर जाती थी। थोड़ा सा भी कोई आवाज होता था तो अचानक से पशु डर कर इधर उधर भागने लगती थी। और जब हमने पूछा कि आपकी गाय प्रेग्नेंट भी है तो उन्होंने बोला जी हाँ, हमारी गाय नौ महीने की प्रेग्नेंट है, यानी कि ये गाय एडवांस प्रेग्नेंट है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि ये गाय पिछले दस दिनों से लगातार बीमार चल रही है। वहां के लोकल डॉक्टर के द्वारा इसका इलाज भी किया गया था, लेकिन उनके इलाज से इसमें किसी भी प्रकार का कोई सुधार नहीं आया था। लेकिन जब हमने इस गाय का इलाज किया तो इलाज के दूसरे दिन का ये वीडियो देखिए कैसे ये गाय बिल्कुल ठीक हो गई है। ऐसा लग ही नहीं रहा है कि ये गाय पहले बीमार भी हुई थी। और अब तो इस गाय ने जुगाली करना भी शुरू कर दिया है और खाना पीना भी शुरू कर दिया है। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर इस गाय को कौन सा बीमारी हुआ था और हम लोगों के द्वारा कौन कौन से इंजेक्शन का उपयोग किया गया था कि ये गाय बिल्कुल ठीक हो गई। तो देखिए, इस गाय को जो बीमारी हुआ था उस बीमारी का नाम है ग्रास टिटेनी, जिसको हम लोग मैग्नीशियम टिटेनी भी बोलते हैं। इसके अलावा इसको हाइपोमैग्नीसीमिया भी बोला जाता है। ये बीमारी मुख्य रूप से मैग्नीशियम की कमी के कारण से होता है, यानी कि जब पशु के शरीर में मैग्नीशियम की कमी हो जाएगी तो पशु के शरीर में मैग्नीशियम टिटेनी नामक बीमारी हो जाता है। और अगर आपने इस वीडियो को लास्ट तक देख लिया तो मैं ये गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आप भी इस प्रकार की बीमारी का पहचान कर सकते हो और इसका इलाज भी कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस बीमारी के लक्षण के बारे में कि अगर मान लीजिए आपके पशु को ये बीमारी हो गया तो आप उसका पहचान कैसे करेंगे। तो इस बीमारी का सबसे पहला लक्षण है पशु खुद को कंट्रोल नहीं कर पाती है और बार बार गिरने लगती है। इसका दूसरा नंबर लक्षण है पशु में मिर्गी के दौरे जैसे लक्षण भी आने लगते हैं, यानी कि इस बीमारी में पशु पागलों जैसा व्यवहार करने लगती है। ऐसा लगेगा कि आपका पशु बिल्कुल पागल हो गया है। इसका तीसरा नंबर लक्षण है पशु जरूरत से ज्यादा चौकन्ना रहती है, यानी कि पशु जरूरत से ज्यादा सचेत रहती है। अगर उसके पास किसी भी प्रकार का कोई आवाज होगा तो पशु अचानक से डर जाएगी और डर कर इधर उधर भागने लगेगी। इसके अलावा पशु अपने जीभ को बार बार बाहर भी निकालने लगती है। इसके अलावा पशु के मुंह से लार भी गिरने लगता है और पशु इसमें कभी कभी आवाज भी निकालने लगती है। इस बीमारी में पशु बार बार पेशाब भी करने लगती है और बार बार गोबर भी करने लगती है। इसके अतिरिक्त पशु में दांत किटकिटाने की भी शिकायत देखने को मिलता है। इतने सारे लक्षण इस बीमारी में देखने को मिलते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं इस बीमारी के इलाज के बारे में कि आखिर हम लोगों के द्वारा कौन कौन से इंजेक्शन का उपयोग किया गया था कि ये गाय बिल्कुल ठीक हो गई। तो इलाज में हमने सबसे पहले जिस इंजेक्शन का उपयोग किया था उस इंजेक्शन का नाम है माइफेक्स। माइफेक्स हमने यहाँ पे 450 ml उपयोग किया था। माइफेक्स का कंपोजिशन होता है कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट, यानी कि माइफेक्स के अंदर कैल्शियम भी होता है, मैग्नीशियम भी होता है, फास्फोरस भी होता है और डेक्सट्रोज भी होता है। माइफेक्स इस बीमारी का ड्रग ऑफ चॉइस है, यानी कि इसी इंजेक्शन के दम पर यह बीमारी ठीक होता है, इसलिए हमने यहाँ पे माइफेक्स का उपयोग किया था। दूसरे नंबर पे हमने जिस इंजेक्शन का उपयोग किया था उस इंजेक्शन का नाम है आइसोफ्लूड। आइसोफ्लूड हमने यहाँ पे मात्र पांच एम एल उपयोग किया था। आइसोफ्लूड एक प्रकार का कोर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन है जो कि इस प्रकार की बीमारी में बहुत बढ़िया काम करता है। तीसरे नंबर पे हमने जिस इंजेक्शन का उपयोग किया था उस इंजेक्शन का नाम है ट्राइबीपेट। ट्राइबीपेट हमने यहाँ पे बीस एम एल उपयोग किया था। ट्राइबीपेट का कंपोजिशन होता है vitamin B one, B six and B twelve. ये नसों में हुए अकड़न को दूर करता है, इसलिए हमने यहाँ पे ट्राइबीपेट का भी उपयोग किया था।
और चौथे नंबर पे हमने जिस इंजेक्शन का उपयोग किया था उस इंजेक्शन का नाम है मेकोवेट एक्सेल। मेकोवेट एक्सेल हमने यहाँ पे 15 एमएल उपयोग किया था। मेकोवेट एक्सेल का साल्ट होता है methyl cobalamin. Methyl cobalamin vitamin B twelve का सिंथेटिक फॉर्म होता है। और लास्ट में हमने जिस इंजेक्शन का उपयोग किया था उस इंजेक्शन का नाम है मेलोनेक्स। मेलोनेक्स हमने यहाँ पे 20 एमएल उपयोग किया था। मेलोनेक्स एक प्रकार का एनाल्जेसिक इंजेक्शन है जो कि सभी प्रकार के दर्द में अच्छा काम करता है। मात्र इतना ही इलाज पर यह गाय बिल्कुल ठीक हो गई। धन्यवाद।